नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल Desi Tips hindi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको जो रामबाण उपाय बताऊंगा उनसे आप अपने गंदे पीले दांतों को मोतियों की तरह चमका सकते हैं। इतना ही नहीं, इस नुस्खे का जो खर्च रहेगा वो बिल्कुल जीरो रुपया रहेगा, यानी कि आप घर पर ही इसको अच्छी तरीके से बना सकते हैं और अगर आप इसको डेली यूज़ करना चाहें तो डेली भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। लोग पान, बीड़ी, तंबाकू, गुटखा जो खाते हैं उनके दांत बहुत ज़्यादा पीले और काले हो जाते हैं, तो उनके लिए भी एक बेस्ट तरीका होगा। जो लोगों के दांत पान, बीड़ी, तंबाकू, गुटखा नहीं खाते फिर भी उनके दांत अगर पीले हैं तो वो लोग भी इस नुस्खे का यूज़ करके केवल एक से दो दिन में ही अपने दांतों को मोतियों की तरह चमका सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम गवे वीडियो शुरू करते हैं। मगर इससे पहले दोस्तों आज के इस video में मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपको ये नुस्खा सही लगे और अच्छा लगे तो ये जानकारी सभी फ्रेंड्स के साथ आप ज़रूर से शेयर कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों एक बार लाइक कीजिए। तो चलिए आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये रामबाण नुस्खा। यहाँ दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहली जो चीज़ की ज़रूरत रहेगी दोस्तों, ये चीज़। जी हाँ दोस्तों, आपको थोड़ा सुनने में अजीब लगेगा मगर आपको यहाँ जो गाय का जो गोबर होता है उसका यहाँ यूज़ करना है। किस प्रकार से यूज़ करना है, आपको गाय का गोबर कहीं से भी मिल जाएगा, तो उसको आप अच्छी तरह से सुखा दीजिए कुछ इस तरह से। फिर दोस्तों ये जो गोबर है इसको सुखाने के बाद आपको यहाँ इसको गैस पे जला देना होगा। इसको गैस पे जलाने के लिए इसके छोटे टुकड़े करके आप इस तरह से गैस पे इसको रख दीजिए। लगभग दोस्तों पाँच मिनट बाद जब आप देखेंगे तो ये जो गाय का गोबर था वो बिल्कुल काला हो जाएगा, यानी इनकी राख हो जाएगी। तो आप अपना गैस ऑफ कर लीजिए और इसको आप इस तरह से लगभग हल्के से क्रश कर लीजिए। तो आपको यहाँ दोस्तों इस तरह का पाउडर यहाँ मिल जाएगा। तो हमने यहाँ दोस्तों इस तरह का पाउडर यहाँ तैयार कर लिया है। ये है दोस्तों गाय के गोबर का पाउडर। फिर दोस्तों नुस्खा बनाने के लिए आप यहाँ इस तरह की एक खाली कोई सी भी कटोरी यहाँ ले लीजिए। उसके बाद आपने जो यहाँ ये पाउडर तैयार किया था उसका आपको यहाँ यूज़ करना होगा। तो ये पाउडर की लगभग दो छोटी चम्मच है वो आप इसमें ऐड कर दीजिए, या एक बड़ी चम्मच भी आप यहाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सबसे जो ज़रूरी चीज़ रहेगी वो होगी दोस्तों फिटकारी की। तो आप फिटकारी को अच्छी तरह से अगर चूर कर लेंगे तो इसका एक पाउडर तैयार हो जाएगा। ये सभी के किचन में होती है, अगर नहीं है तो एक से दो रुपए की बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाएगी। तो हमने यहाँ फिटकारी का ये जो पाउडर है वो यहाँ तैयार कर लिया है। अब आपको लगभग एक छोटी चम्मच ये जो फिटकारी है वो आप इस कटोरी में भी ऐड कर दीजिए। लगभग आपको यहाँ एक छोटी चम्मच की ही ज़रूरत होने वाली है। उसके बाद सबसे ज़रूरी चीज़ जो हमारे दांतों के लिए सबसे अच्छी होती है वो है नमक। तो आपको यहाँ यूज़ करना होगा नमक जो आप डेली यूज़ करते हैं। आपको लगभग यहाँ एक चम्मच नमक का यहाँ यूज़ करना है।
तो दोस्तों इसमें नमक ऐड करने के बाद आप इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए कुछ इस तरह से। अब आपको इसका यूज़ करने के लिए सबसे पहले एक चीज़ और इसमें ऐड करनी होगी। इसमें दोस्तों आपको यहाँ मिलाना होगा नींबू यानी कि लेमन। जी हाँ दोस्तों, नींबू में होता है जो सिट्रिक एसिड होता है, जो हमारे दांतों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, जो हमारे दांतों को साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो आप नींबू के यहाँ टुकड़े कर दीजिए और आपको यहाँ लगभग चार से पाँच बूंदे जो नींबू के हैं वो आप इसमें ऐड कर दीजिए और इनको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों हमारा ये पैक है यहाँ अच्छी तरह से तैयार हो गया है। ये देखिए बड़ा ही अच्छा दिख रहा है। तो जब इसका यूज़ आपको मॉर्निंग में करना है, जो आप टूथपेस्ट वगैरह करते हैं उसकी जगह आपको इसका यूज़ करना होगा। दोस्तों इसको दांतों में अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ एक सॉफ्ट ब्रश की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपके पास सॉफ्ट ब्रश तो होगा ही, या जो आप डेली यूज़ करते हैं ब्रश वो भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इस प्रकार से लेके आप अपने दांतों में लगभग से डेढ़ से दो मिनट तक आप इसको अप्लाई करते रहिए। अच्छी तरह से दोस्तों आपको इसको डेढ़ से दो मिनट तक अपने दांतों पर अप्लाई करना है। उसके बाद जब एक बार के यूज़ से ही आप देखेंगे तो आपके दांत मोतियों जैसे चमकने लगेंगे। तो दोस्तों ये था मेरा आज का नुस्खा। अगर पसंद आए तो सभी के साथ शेयर करना ना भूले, लाइक करना ना भूले। मैं मिलता हूँ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।